बिग बॉस, सुभाश गाई is the big boss of the film industry और मुझे लगता है कि सुभाश जी के साथ काम करने का हम लोगों को जो मौका मिला है वाके में I am very grateful to God Almighty कि एक इतने talented शक्स के साथ जो है हम लोगों को मौका मिला और एक नहीं बात पैदा हुई यह परदेश का म्यूजिक आप देखिएगा परदेश का म्यूजिक विल बी एन अल टाइम हिस्ट्री और यह मालिक करे हम लोगों की दौाएं हैं यह कि मुझे लगता है इस तरह का म्यूजिक कभी नहीं आया होगा इतना विगरिस इतना रोमैंटिक और मतलब इसमें हर तरह की आपको चीज़ जो है पेट्रियोडिजम आपको नज़र आएगी इसमें रोमैंस नज़र आएगा आपको इसमें जो है एक दर्द है और सुभाश काहीं जी के साथ काम करने का मज़ा यह है कि वो टेक्निशन को सर पर भीडा देते हैं एएनगी पैमपर करते हैं टेक्निशन को कहते हैं कि टेक्निशन इस ने टॉप अफ दो वोल्ड Linux और जाहरी बात है जब आदमी top of the world पे feel करेगा तो उसका काम भी top of the pops होगा तो उनका handle करने के तरीका खास करके मुझ जैसे eccentric आदमी को उने इतना खुबसरती से tackle किया है कि मैं आपको बेयान ने कर सकता है मैं सुभाष जी का पूरे अवाम के सामने जो है पूरे मेरे दोस्तों के सामने बहुत बहुत शुक्री आदा करता हूँ कि उन्होंने मुझ जैसे eccentric आदमी को भी बहुत ही बहुत प्यार से और बहुत प्रेम से समाला और इस फिल्म की जो है music का success मालिक में जा तो जरूर होगा और मैं जरूर ये कहूंगा कि सुभाष जी का उसमें बहुत बड़ा हाथ होगा inspiration को इंसान को जो है वो रोज मर्रा की जिन्दगी में हर रोज inspiration मिलते रहते हैं और समय बड़ी बात तो है उपर वाले की उसका करम है बस उसका करम जब होता है तो सारे गाने inspired हो जाते हैं